तुझे गयर मुस्तरकारकरदगी वकित का जाया करना कितना बड़ा नुपसान है अब तोजियों से सुनिएगा बड़ी इंपोर्टिम बात बताने जा रहा हूं आपकी टीमें हैं विश्मार लोग काम करते हैं आपके साथ सारा दिम कोई गाम नहीं करता है कि आपको अंदाजा है कि अगर आप एक फर्द आपकी टीम का एक एक अदमी सिर्फ एक घंटा रोगजाना का जाया करें एक फर्द अगर एक घंटा जाया करें तो उसका आपको और आपके अदारे को कितना नुक्सान हो सकता है कैन यू इंजि मैं मुझाता हूं समझीगा जरा कैसे एक्जेμपल ले रहा हूँ तर्टीब अपनी अपनी कर लीज away मुध्लिफ लोगों के चेक्स मुध्लिफ आते हैं ना बोनस सेलरी जिनकी सेलरी जिनका कमिशन आता है हर आदमे का मुख्लिफ होता है वो हजारों में भी होता है, लाखों में भी होता है, मिलियन्स में भी होता है, तो ठीक है रहूं? हम फर्ज करते हैं, एसस करने के लिए, कि अगर एक घंटा एक आदमी के माफ़जा हो, खावो सैलरी का, खावो बोनस का, जितना बोनस आया है, अगर उसके दिनों पे अगर एक घंटे का माफ़जा कितना निकलेगा, अगर एक घंटे का माफ़जा निकलेगा, अगर एक घंटे का माफ़जा कितना होगा, एक घंटा जाया करने का, फिर अगर एक हथते में इतना होगा, तो साल के बावन हथते में कितना होगा, और फिर साल के बावन हथते मे एक बंदे ने कितना लुक्सान पहुंचाया वो पूरे साल में पूरे टींग मेंबर्स को करें जमा तो कितना होगा द्रत को जो से देखिएगा फॉर एजेंपल वो थोड़ा मिनिमम पैसे रखे हैं 32,000 अगर एवरेज बोनस जो है नवीज साब डक्टर चौहान साब आपकी टीमों में मुफ्लिक लोग काम रहते हैं हलाकों वाले भी है अजारों वाले भी हैं अगर सब का हम एवरेज बोनस 32,000 कर ले तो मरासिव है 32,000 क अगर आप पांच वर्किंग डे कंसिडर करें कि सरफ पांच वर्किंग डे होते हैं तो रोजाना का बोनस 16,000 और वार दिन के आठ गहंटे काम करें तो एक गहंटे का बोनस कितना बना सिर्फ 200 रुपे तो दोसों कि क्या वखवादी को एदिए अब देखते हैं एक गहंट एक ती मेंबर का गहंटे का मावजा है 200 रुपे हफ़ते के साथ दिन उसने जाया किये एक गहंटे के साथ से कितने का सदाया किये उसने 1400 रुपे साल के 52 हफ़ते जरफ फी हफ़ता 22,800 रुपे एक आदमी ने नकसान पहुंचाया और 22,800 जरफ टीम के मेंबर आपको बड़ी टेमी ना करें बड़ी टिम नहीं हैं जिस सिर्फ सौ बंदों की एक्टेम जी आपकी तो अपने टीम मेंबर को भी सभ़ झाये खुड effic Apart है तो आज के बात हमने के हर हमटे को बेटवीं तरीके से इस्तिवाल करना है